Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में बात करेंगे ssc के द्वारा जारी किए गए एग्ज़ाम कैलेंडर की। जहां तक आपको पता है ssc ने अपना एग्ज़ाम कैलेंडर जारी किया था, जिसमें उन्होंने बताया था कि आपको 2022 में कितनी वैकेंसीज देखने को मिलेंगी, किनकी क्या एग्ज़ाम डेट रहेंगी, कब फॉर्म फिल होने स्टार्ट होंगे और कब लास्ट डेट रहेगी। इस वीडियो में हम पर्टिकुलरली बात करेंगे mts की, जो आपके 22 मार्च को टेंटेटिव डेट दी है। 30 अप्रैल तक आपकी ये डेट रहेगी और 30 अप्रैल के बाद फॉर्म हो जाएंगे बंद भरने। जून 2022 में आपको आपका एग्ज़ाम टायर 1 देखने को मिलेगा। जैसा आपको पता है 2021 में अभी कुछ दिन पहले ही mts 2000, अ, जो हमारी 20 में वैकेंसीज फिल हुई थी, उनका टायर 1 का रिज़ल्ट आया था और अब उनका टायर 2 होगा। 18 से 25 साल एज लिमिट रहती है और कुछ 18 से ती-, अ, 27 साल भी रहती है, वो कुछ रिलैक्सेशन के according. S C, S T, O B C, W S को रिलैक्सेशन मिलता है as per the government norms. मैं आपको यहाँ पे Syllabus भी दिखाऊंगी, fee क्या रहती है, स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन क्या रहेगा, टायर 1 जो क्वालिफाई करेगा उसको टायर 2 में लेके जाया जाएगा, जो कि डिस्क्रिप्टिव टाइप पेपर होगा। हमारी 8वीं अनुसूची के अंदर जितनी लैंग्वेज हैं उनमें से कोई भी लैंग्वेज आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हो ऐसे लेटर के लिए। उसके बाद आपका डीवी रहेगा, उसके बाद आपका फाइनल Selection होगा। तो देखिए, अभी तक तो ssc ने 2022-23 वाली वैकेंसीज़ के लिए ऐसा कुछ नोटिस डाला नहीं है, पर 2021 के नोटिस के बिहाफ पे मैं आपको यहाँ पे ओवरऑल चीज़ें बता देती हूँ। ये जो पीडीएफ है ये है भाई, अ, देखो मल्टीटास्किंग स्टाफ एग्जामिनेशन 2020 का, ठीक है, 2020 का ssc ने ऑफिशियल नोटिस भी डाला है, वो डिवीज़न, अ, वाइज मतलब आपके रेशो ऑफ वैकेंसीज 3266 कुछ वैकेंसीज रही थी। तो अब यहाँ पे बात करेंगे, मतलब थोड़ा सा ब्रीफ में लेके चलेंगे। एज लिमिट की बात करें, एक एक दो हज़ार इक्कीस को माना था इन्होंने रिकमेंडेशन की 18 से 25 साल इन्होंने बोला था कि दो एक छियानवे से और एक एक दो हज़ार तीन के बीच आपका, अ, मतलब बोर्न होना चाहिए, जन्म होना चाहिए। फिर 18 से 27 साल मतलब, अ, दो एक चौरानवे से लेकर एक एक दो हज़ार तीन तक का होना चाहिए। ये पैरा 6.1.2 के अकॉर्डिंग। एस सी एस टी को ऑब्वियसली एज रिलैक्सेशन यहाँ पे मिलेगा, पी डब्ल्यू डी अनरिजर्व्ड को भी, P W D O B C को भी, P W D S C S T को और एक्स सर्विस मैन को भी यहाँ पे मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं, नीचे चलते हैं और यहाँ पे बात करेंगे आपका, अ, fee के बारे में बात करेंगे। How to apply दे रखा है, जैसे फॉर्म आएंगे तो आपको पता चल जाएगा। एप्लीकेशन fee आपकी हंड्रेड रुपये ही रहेगी और बाकी वो डेट बताएंगे भाई, मार्च में ही निकलने स्टार्ट हो जाएंगे, सभी रीजन्स में निकलेंगे, ओवरऑल इंडिया होती हैं MTS की वैकेंसीज। स्कीम ऑफ एग्जाम की तो पेपर वन आपका सीबीटी होगा जिसमें आपकी इंग्लिश, रीजनिंग, मैथ और जीएस आएगी। पच्चीस पच्चीस नंबर की नेगेटिव मार्किंग रहेगी, डेढ़ घंटा आपको पेपर करने का मिलेगा और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट वालों को 120 मिनट मतलब 30 मिनट यहाँ पे एक्स्ट्रा देखने को मिलेंगे। टू, टू पॉइंट टू फाइव की आपकी नेगेटिव मार्किंग रहेगी। पेपर वन से जो यहाँ पे क्वालिफाई करेगा उसको आगे, हाँ ये तो ऑब्जेक्शन बोल रखा है कि हंड्रेड रुपये पर ऑब्जेक्शन पर क्वेश्चन लगेंगे अगर ऑब्जेक्शन आप डालते हैं तो। फिर आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्टिव देना होगा पचास नंबर का, थर्टी मिनट मिलेंगी और फोर्टी मिनट पीडब्ल्यूडी वालों को मिलेंगी। शॉर्ट ऐसे लेटर लिखना होगा इन इंग्लिश में या फिर एनी कोई भी लैंग्वेज जो कि आठ एट्थ शेड्यूल आठवीं अनुसूची में दिया हुआ है। उसके बाद नीचे बात करें तो आपका ये कुछ Syllabus रहने वाला है भाई, इंग्लिश से क्या क्या आएगा, रीजनिंग से क्या क्या आएगा, वो सब यहाँ पे दे रखा है। इंग्लिश से बात करें तो vocabulary, grammar, sentence structure, synonym, antonym, its correct use, writing ability. और उसके बाद रीजनिंग से यहाँ पे बात करें तो आप देख सकते हैं नॉन वर्बल और वर्बल रीजनिंग। न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड से यहाँ पे बात करें तो भाई अर्थमेटिक आपको पूरा पूरा देखने को मिलेगा, थोड़ा सा यहाँ पे एडवांस देखने को भी मिलेगा, अर्थमेटिक ही ज़्यादा मिलेगा, एडवांस तो नहीं है खैर। उसके बाद जीएससी बात करें तो आपका स्टैटिक जीके प्लस आपका करंट अफेयर वगैरह यहाँ पे आना चाहिए। और पेपर टू के लिए बात करें तो आपको ऐसे लेटर लिखना होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं डीवी की। आपका डीवी होगा जिसमें आपके सारे टेस्टामोनियल चेक किए जाएंगे, उनमें कोई मिसप्लेट नहीं होना चाहिए, बिल्कुल वही चीज़ें होनी चाहिए जब आपने फॉर्म डाला था तो उस दौरान जो जो चीज़ें बताई थी वही वाली चीज़ें होनी चाहिए, कोई माल प्रैक्टिस नहीं होनी चाहिए। इन केस अगर पाया जाता है तो कैंडिडेचर कैंसिल हो सकता है। तो इस वीडियो में हमने बात की Syllabus की, fee की, उम्र की, Selection प्रोसेस कैसे रहेगा। तो जैसे ही ssc कुछ और नया नोटिस डालती है इस पोस्ट के रिगार्डिंग तो आपको वीडियो मिल जाएगा। और वीडियो देखने के लिए thank you so much. Video पसंद आए तो प्लीज़ गाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। I need the support and thank you so much. Thank you for watching.